हो भगवान शंकर तुमसे मिलने आए थे। तभी सुमति सोचती है कि चीकू ने कोई सपना देखा होगा। कुछ दिनों के बाद चीकू की दादी बहुत ही बीमार पड़ जाती है और सनातन के पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि वह चीकू की दादी को किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाकर उनका इलाज करवा सके। तभी सनातन सुमति के पास आकर कहता है कि इतने तो मेरे पास पैसे नहीं है कि मैं मां का इलाज करवा सकूं और मलिक ने भी पैसे देने से मना कर दिया है। तभी चीकू उन दोनों की बातें सुन रहा होता है और वह दौड़कर भगवान शंकर की मूर्ति के पास चला जाता है। फिर चीकू भगवान शंकर की मूर्ति के पास जाकर रोने लगता है कि भगवान मेरे पापा के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वे मेरी दादी का इलाज करवा सके। भगवान आप ही हमारी कुछ मदद करें, जिससे हम हमारी दादी का इलाज करवा सके। तभी थोड़ी देर बाद चीकू के घर एक वेद आते हैं। तब सनातन उनसे पूछता है कि आप कौन हैं। तब वेद जी उनसे कहते हैं कि मुझे चीकू ने अपनी दादी के बारे में बताया तो मैं उनका इलाज करने के लिए आया हूँ। फिर वेद जी चीकू की दादी का इलाज कर देता है और उनके लिए दवाइयाँ दे देता है। तभी चीकू की मां सुमति वेद के लिए चाय बनाने के लिए जाती है। जब वह चीनी का डिब्बा खोलती है तो वह देखी है कि चीनी के डिब्बे के अंदर बहुत सारे पैसे रखे होते हैं, तो वह बहुत ही आश्चर्यचकित हो जाती है। तभी सनातन रसोई के अंदर आता है तो निर्मल उनको पैसे दिखाती है। तो सनातन उन पैसों में से कुछ पैसे ले जाकर वेद जी को देता है तो वेद जी पैसे लेने के लिए मना कर देते हैं और वहां से चले जाते हैं। तभी वे लोग चीकू से पूछते हैं तो चीकू उन्हें कहता है कि मैंने दादी के बारे में भगवान शंकर को बताया तो उन्होंने ही पैसे दिया होंगे। फिर निर्मल और सनातन भगवान शंकर के मंदिर में जाते हैं और उनसे कहते हैं कि है भगवान, इतने पैसे तो हमने हमारे जीवन में नहीं देखे, आप ही हमें कुछ बताइए। तभी भगवान शंकर प्रकट होते और कहते हैं कि सनातन, मैं तुम्हारे बेटे चीकू के भोलेपन से बहुत ही प्रसन्न हूँ, इसलिए मैंने ही तुम लोगों को पैसे दिए हैं और उस चीनी के डिब्बे में से तुम जितने चाहे पैसे निकाल सकते हो, उसमें कभी भी पैसे खत्म नहीं होंगे और उन पैसों से तुम्हें अच्छे काम करने होंगे। अगर तुमने अच्छे काम नहीं किए तो तुम वापस गरीब हो जाओगे। सनातन और सुमति उन पैसों से बहुत ही अच्छे काम करते हैं और दान पुण्य करते हैं, जिनसे उनकी जिंदगी बहुत ही अच्छी तरह से गुजरती है।